Hello student, welcome to Coherent English classes. Coherent English classes की हिंदी की गेस पेपर सीरीज में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपका इंस्ट्रक्टर मोहम्मद ज़ियाउल्लाह कमर। आप देख रहे हैं हमारे YouTube channel Coherent English classes और इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड की जो Coherent English Classes की तरफ से निकली है गेस पेपर हिंदी की, उसका ये दूसरा भाग है। इससे पहले के जो भाग है वो हमारे यूट्यूब चैनल पे ऑलरेडी अपलोड कर दी गई है, तो अगर आपने उसे नहीं देखा है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि सबसे पहले आप पार्ट वन को देखें, उसके बाद दूसरे पार्ट को देखें। इसके अंदर हम लोग जो डिस्कस कर रहे हैं इस सीरीज के अंदर, उसमें most VVI objective, subjective और जो ग्रामर का जो पार्ट्स है उस सारी चीज़ को हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। आज हम जो है चैप्टर नंबर टू और चैप्टर नंबर थ्री के जो मोस्ट वीवीआई ऑब्जेक्टिव है उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। तो आपके स्क्रीन पे है, आइए एक एक करके इसको जो हम लोग देखते हैं। उसने कहा था, ये जो है एक कहानी है जिसके जो लेखक हैं वो है चंद्रधर शर्मा गुलेरी। चंद्रधर शर्मा गुलेरी जो है उसने कहा था लिखा था और इनका जन्म जो है यानी कि चंद्रधर शर्मा की जो जन्म हुई थी वो सात जुलाई अठारह सौ तिरासी ईस्वी में हुआ था और जो निधन हुआ था बारह सितंबर उन्नीस सौ बाईस ईस्वी को हुआ था। इनका जो जन्म स्थान है मतलब ये थे कहाँ से, जयपुर राजस्थान से थे और मूल निवास इनका जो था गुलेर हिमाचल प्रदेश में था, ठीक है। और ये जो कहानी है उसने कहा था युद्ध की कहानी है, मतलब कि एक जो युद्ध के अंदर ये कहानी घटित होती है और दिव्य प्रेम की कहानी है। दिव्य प्रेम का मतलब होता है जो सच्चा जो प्रेम होता है उसकी कहानी है। प्रेम पर बलिदान होने की भी कहानी है, मतलब कि इसमें प्रेम होता है और फिर बलिदान देना पड़ता है, मतलब सेक्रीफाई करना पड़ता है, ठीक है। तो इसके ऑब्जेक्टिव को देख लेते हैं एक एक करके। बिना फेरे घोड़ा बिरकता है और बिना लड़े सिपाही, ऐसा कौन कहता है? लहना सिंह कहते हैं, ठीक है। एक एक अकलिया सिख सवा लाख के बराबर होता है, ये बात किसने कही? लहना सिंह ने कही। उसने कहा था किस विधा की रचना है? ये एक जो है कहानी है। उसने कहा था किस प्रकार की कहानी है? चरित्र प्रधान कहानी है। समझ में आ गया। लहना किस कहानी का पात्र है? उसने कहा था जो कहानी है उसका पात्र है लहना सिंह। मृत्यु के कुछ समय पहले स्मृति मतलब जो याद होती है बहुत साफ हो जाती है, जन्म भर की घटनाएं एक एक करके सामने आती है। ये किस पाठ की पंक्ति है? उसने कहा था पाठ की पंक्ति है। समझ में आ गया। उसके बाद देखिए चंद्रधर शर्मा गुलेरी का निधन कब हुआ? 12 सितंबर 1922 ईस्वी को हुआ। भारतीय सिपाहियों का किसके साथ संघर्ष हुआ था? जर्मन के सिपाही। ये जो कहानी घटित हुई है वो ब्रिटिश इंडिया जो कम ब्रिटिश इंडिया थी उस समय की बात है। तो भारत जो है ब्रिटिश की तरफ से लड़ रहे थे और जो है किसके खिलाफ? जर्मनी के खिलाफ लड़ रहे थे। मतलब कि भारत जो है ब्रिटिश सरकार की तरफ से भारतीय सिपाही जो लड़ रहे थे। ये द्वितीय विश्व युद्ध की कहानी है। जर्मन पलटन को किसने मार गिराया? लहना सिंह ने। जर्मन पलटन को किसने मार गिराया? लहना सिंह ने। उसने कहा था कहानी कब प्रकाशित हुई? 1915 ईस्वी में ये कहानी प्रकाशित हुई।
केचुआ धर्म किसकी कृति है? केचुआ धर्म किसकी कृति मतलब किसकी रचना है, किसने इसको लिखा है? चंद्र शर्मा, चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने इसे लिखा है। गुलेरी जी की कहानी उसने कहा था किस प्रकार की भीड़ भरे बाजार से शुरू होती है? अमृतसर की जो भीड़ भाड़ वाली जो बाजार होती है वहाँ से शुरू होती है। कुरमाई का क्या अर्थ होता है? मंगनी। कुरमाई करना मतलब मंगनी करना, मतलब कि आ, आ, मंगनी करना मतलब कि एक लड़का और एक लड़की की जो शादी से पहले जो एक बात फिक्स होती है उसको मंगनी कहते हैं। तो इसको जो है राजस्थानी भाषा में कुरमई कहते हैं। ठीक है। लहना सिंह क्या था? जमादार था। मतलब कि एक होता है एक होता है सिपाही, सिपाही के बाद जमादार, हवलदार, हवलदार के बाद जमादार, जमादार के बाद जो इंस्पेक्टर होता है, तो ये जमादार थे। कौन? लहना सिंह। समझ में आ गया? आगे चलते हैं। लड़का और लड़की पहली बार कहाँ पर मिले थे? दुकान पे। ये जो लड़का और लड़की कहानी में है वो दुकान पे मिले थे। बचपन में लहना सिंह लड़की से बार बार क्या प्रश्न करता था? तेरी कुरमाई हो गई है क्या? कुरमाई, कुरमाई का मतलब हो गया मतलब तेरी मंगनी हो गई है क्या? ठीक है, तो ये सवाल जो उस लड़की से बार बार करते थे। लहना सिंह अपना कंबल किसे उड़ाता है? तो बोधा सिंह नाम के जो इसमें पात्र है इस कहानी के, उसको अपना जो है कंबल लहना सिंह उड़ा देता है। लहना सिंह ने मृत्यु को गले क्यों लगा लिया? सूबेदारनी की बात रखने के लिए। लहना सिंह ने मृत्यु को गले इसलिए लगा लिया ताकि सूबेदारनी की जो बात को रख सके, यानी उसके वादा को पूरा कर सके। चंद्रधर शर्मा गुलेरी की कहानी कौन सी है? उसने कहा था, मतलब इसमें चार ऑप्शन देगा, उसमें से एक रहेगा उसने कहा था, और फिर उसके बाद बातचीत, तो उसमें से जो उसने कहा था ये चंद्रधर शर्मा गुलेरी की कहानी है। उसने कहा था कहानी के नायक हैं, मतलब कौन है इस कहानी के नायक? तो लहना सिंह जो नाम के व्यक्ति हैं वो इस कहानी के नायक हैं। उसने कहा था शहर का चित्रण है, अमृतसर जो शहर है उसका चित्रण है, यानी उस कहानी के अंदर उसकी जो पृष्ठभूमि में, बैकग्राउंड में अमृतसर का चित्रण किया गया है। समझ में आ गया? तो इस तरह से ये टोटल 21 ऑब्जेक्टिव है जो आपके एग्जाम में आने की बहुत संभावना है और इसे आप जो है याद कर लीजिए। अगर आपको हिंदी का गेस पेपर चाहिए तो हिंदी, इंग्लिश और प्लस जो है पूरी कोर्स हम लोग देते हैं, इंग्लिश का पूरा किताब पढ़ा कर आपको देंगे, जस्ट फॉर 200 रुपीज़ में आपको हो जाएगा, यानी हिंदी की पूरी गेस पेपर मिल जाएगी, सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव इंग्लिश की भी मिल जाएगी, और प्लस जो है आपको जो है सो जो बुक की जो जितनी भी वीडियो है वो सारी चीज़ आपको मिल जाएगी। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप हमें इस नंबर पे nine zero six five eight two nine eight six two पे कॉल कर सकते हैं और अधिक जानकारी ले सकते हैं। अगर आप टीचर हैं, अगर आपको ये गेस्ट पेपर चाहिए अपने कोचिंग क्लासेस के लिए तो आप जो हमसे संपर्क कर सकते हैं इसी नंबर पे। आगे चलते हैं, सम्पूर्ण क्रांति, ये जो लेख है उससे जो ऑब्जेक्टिव है उसको भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। ये सम्पूर्ण क्रांति जो है जयप्रकाश नारायण उनके द्वारा लिखी गई एक जो है भाषण यानी कि स्पीच है, ठीक है। इनका जन्म यानी कि जयप्रकाश नारायण का जो जन्म था 11 अक्टूबर 1902 ईस्वी को हुआ था और इनकी जो निधन है 8 अक्टूबर उन्नीस सौ उनासी को जो है इनकी मृत्यु हुई थी। जन्म स्थान जो इनका है मतलब कि जयप्रकाश नारायण का, वो सिताब दियारा गांव के बिहार के सारण मतलब जो छपरा इलाका है उसमें जो है इनका जन्म हुआ था। जयप्रकाश जी को किसका भाषण सुनकर अमेरिका जाने की प्रेरणा मिली? तो स्वामी सतदेव जी जो है उनकी भाषण को जब इन्होंने सुना तो उनको प्रेरणा मिला कि वो भी अमेरिका जाए। जयप्रकाश जी मार्क्सवादी कब बने? जयप्रकाश मार्क्सवादी ये एक विचारधारा है, ठीक है। तो मार्क्सवादी जो विचारधारा को इन्होंने अपनी ज़िंदगी में अपनाया वो 1924 ईस्वी में इन्होंने अपनाया। जयप्रकाश नारायण का बचपन क्या, बचपन का क्या नाम था? तो उनको जो है बाउल कहते थे, ठीक है। जयप्रकाश नारायण जी को बचपन में बाउल कहते थे। जयप्रकाश नारायण की के पिताजी का क्या नाम था? तो उनका नाम था हरसुदायल। हरसुदायल जो है इनके पिताजी का नाम था जयप्रकाश नारायण के। जयप्रकाश नारायण का जन्म कब हुआ? देखिए 11 अक्टूबर 1902 ईस्वी को इनके पिताजी, इनका जो है जन्म हुआ। जयप्रकाश नारायण नारायण की पत्नी का नाम क्या था? इनकी पत्नी का नाम था प्रभावती देवी। प्रभावती देवी इनके पत्नी का नाम था। Reconstruction of Indian pol pol polity polity reconstruction of Indian polity किसकी रचना है? तो ये जो है जयप्रकाश नारायण की रचना है, रिकंस्ट्रक्शन ऑफ इंडियन पॉलिटी। समझ में आ गया? आगे चलते हैं। जयप्रकाश नारायण को भारत रत्न की उपाधि दी गई, कब दी गई? तो उन्नीस ईस्वी में इन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया। किसने कहा था अभी न जाने कितने मीलों इस देश की जनता को जाना है? तो ये जो है जवाहरलाल नेहरू ने कहा था। जब आज़ादी के वक्त जो है इन्होंने जब भाषण दिया तो इन्होंने कहा था कि जो अभी ना जाने कितने मील इस देश की जनता को जाना है, मतलब कि हमारा जो देश है तरक्की अभी तक इनको जो है डेवलप होने में बहुत समय लगेगा और बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। समझ में आ गया? आगे चलते हैं। जयप्रकाश नारायण के किस साल छात्र आंदोलन का नेतृत्व किया? यानी जयप्रकाश नारायण ने किस साल छात्र का छात्र जो दल होता है उसका जो है नेतृत्व किया था? तो 1974 ईस्वी में इन्होंने जो है इस साल से इन्होंने छात्र आंदोलन का नेतृत्व किया। सम्पूर्ण क्रांति का नारा किसने दिया था? जयप्रकाश नारायण ने दिया था सम्पूर्ण क्रांति का नारा। जयप्रकाश नारायण को भारत की जनता किस नाम से याद करती है? लोकनायक के नाम से, लोकनायक जयप्रकाश, ठीक है। तो भारत की जनता जो है जयप्रकाश नारायण को भारत की जनता लोकनायक के नाम से जो है इसे याद करती है। जयप्रकाश नारायण ने संपूर्ण क्रांति वाला ऐतिहासिक भाषण कहाँ और कब दिया था? यानी जो ऐतिहासिक भाषण जिसे हम लोग पढ़ते हैं बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड में दिगांत की जो किताब है तीसरा चैप्टर के रूप में संपूर्ण क्रांति, ये जो भाषण है ये कहाँ दिया था और कब दिया था? तो इन्होंने जो है पटना में 5 जून 1974 ईस्वी को जब इन्होंने जो छात्र आंदोलन का नेतृत्व किया तो उस समय इन्होंने ये जो भाषण पटना में दिया था।
सम्पूर्ण क्रांति है एक जो है भाषण है, है ना, भाषण है, ठीक है। तो भाषण का मतलब यानी भाषण है, सम्पूर्ण क्रांति एक भाषण है, मतलब कि ये जो नेचर है इनका, जो लिखने कोई होता है शॉर्ट स्टोरी होता है, कोई निबंध होता है, तो ये क्या है, एक भाषण है। इन्हें समाज सेवा के लिए किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया? मतलब कि जो जयप्रकाश नारायण हैं उनको समाज सेवा के लिए किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो इनको जो है मैग्सेसे सम्मान से जो है जो इनको जो है सम्मानित किया गया था। जयप्रकाश नारायण 1974 ईस्वी के आपातकाल के दौरान किस आंदोलन के लिए जेल गए? 1974 में जो आपातकाल आई, आपातकाल का मतलब इंदिरा गांधी ने इमरजेंसी डिक्लेयर कर दिया पूरी जगह, तो उस समय जो है 1974 ईस्वी में जयप्रकाश नारायण जो थे वो किस आंदोलन को लेकर, मतलब किस आंदोलन में थे जिसकी वजह से उनको जो गिरफ्तार करके जेल भेजा गया? तो ये जो छात्र आंदोलन था उस आंदोलन का ये नेतृत्व कर रहे थे 1974 ईस्वी में, और इसी की वजह से जो है इंदिरा गांधी ने इन्हें क्या किया, इनको जेल के अंदर डाल दिया। जयप्रकाश नारायण के गांव का क्या नाम था? तो इसका जो गांव का नाम है वो सिताव दियारा जो करके सारण जो छपरा इलाका है उसमें ये गांव है, तो उनके गांव का नाम सिताव दियारा था। अपना देश पिछड़ा हुआ है, बावजूद इसके कि हमने लोकतंत्र का लोकतंत्र का स्थापना की है, ये किस पाठ से लिया गया है? ये संपूर्ण क्रांति की जो पाठ है उससे लिया गया है। तो इस तरह से हमने आज जो है दो चैप्टर का VVI objective जो है हमने डिस्कस किया, एक संपूर्ण क्रांति और एक जो है उसने कहा था, जो कि ये उसने कहा था चंद्रधर शर्मा गुलेरी की जो कहानी थी उसकी VVI objective को हमने डिस्कस किया। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो इस गेस पेपर को आप परचेज कर सकते हैं और घर बैठकर जो है आसानी से आप तैयारी कर सकते हैं और अच्छी से अच्छी मार्क्स को स्कोर कर सकते हैं। Thank you so much for watching Coherent English classes.